अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। तो आज मैं लेकर आई हूँ Turkish Adana Kebab की Recipe जो कि बहुत ही टेस्टी, बहुत ही चटपटी और साथ में बहुत ही लाजवाब बनती है। तो मैं बताऊंगी आपको परफेक्ट तरीके से कैसे बनाएंगे और साथ में वुडन skewers का फ्लैट सीख कैसे बनाएंगे घर पे। तो Recipe मेरी पसंद आती है तो लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के बटन को ज़रूर प्रेस कीजिए और नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दीजिएगा। तो सबसे पहले यहाँ पे मैंने बीस लहसुन की कलियाँ, तीन इंच अदरक लिया है, दो मैंने प्याज लिया है मीडियम साइज़ का और दो सौ ग्राम का एक मैंने बेल पेपर यानी कि शिमला मिर्च लिया है। एक के जी मैंने यहाँ पे पिसी हुई मटन कीमा लिया है जो मशीन की पिसी हुई है, चाहे तो आप मिक्सी ग्राइंडर में भी पीस सकते हैं। तो एक किलो है, इसको साइड कर देंगे। सबसे पहले यहाँ पे मैंने बेल पेपर को इस तरीके से काट लिया है। तो बेल पेपर के बीज की ज़रूरत नहीं है हमें और इसको इस तरीके से फ़ाइन आप इस तरीके से ही चॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए बहुत ही सिंपल तरीका मैं आपको बता रही हूँ। इस तरीके से भी आप चॉप कर सकते हैं या फिर आप चॉपर में इसको डालकर चॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमें इसका पेस्ट बिल्कुल भी नहीं चाहिए। इस तरीके से आप बारीक काट लें या फिर सिंपल और आसान तरीका है कि चॉपर में डालकर आप इसको चॉप कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं एक चॉपर ली हूँ और इसमें डाल देना है लहसुन और यहाँ पे मैंने प्याज ले लिया है। तो यहाँ पे मैंने रफली काट कर लिया है क्योंकि इसको चॉप करना है। तो इस तरीके से ही आप काट लें। यहाँ पे अदरक को छोटे छोटे टुकड़ों में मैंने काट कर उसके बाद इसको चॉप कर लेंगे। तो बहुत ही सिंपल है, आप इस तरीके से करेंगे तो आपके टाइम भी बच जाएगा और बहुत ही झटपट में बन जाएंगे। तो देख सकते हैं इस तरीके का ही हमें चाहिए और फिर जो है इसको साइड कर देंगे और इसी चॉपर में ही बेल पेपर को भी डाल देना है। तो यहाँ पे डालने के बाद जो है सारे को इकट्ठा ही आप डाल दें। यहाँ पे 200 ग्राम है और मैंने एक बड़े साइज़ का लिया है, आप चाहे तो छोटे-छोटे दो भी ले सकते हैं। तो अच्छे से इसको भी इसी तरीके से चॉप कर लेंगे और फिर जो है इसको भी साइड कर देना है। तो देखिए और फिर जो है हरे धनिया को चॉपर में बिल्कुल भी नहीं चॉप करना है वरना ये ज़्यादा पानी छोड़ देगा। तो यहाँ पे इस तरीके से मैंने बारीक काट लिया है, आप चाहे तो इसी तरीके से काट लें। तो यहाँ पे मैंने हरे धनिया के पत्ते कुछ ज़्यादा क्वांटिटी में लिया है, यानी कि ये करीब आधे कप से भी ज़्यादा है, दो मुट्ठी है भर के। और फिर जो है यहाँ पे मैंने कीमे में डाल दिया सबसे पहले तो प्याज, लहसुन, अदरक का जो चॉप किया हुआ था इसमें डाल देंगे, हरे धनिया के पत्ते भी डाल देंगे और साथ में बेल पेपर भी डाल देना है। वन टेबल स्पून मैंने चिल्ली फ्लेक्स डाल दिया है, कुटी हुई लाल मिर्च और फिर जो है नमक मैं अपने स्वाद के अनुसार ले रही हूँ, आप अपने स्वाद के अनुसार ले सकते हैं। मैंने टू टेबल स्पून लिया है और वन टेबल स्पून मैंने गरम मसाला का पाउडर और हाफ यानी कि एक छोटी चम्मच कह सकते हैं मैंने लाल मिर्च का पाउडर भी डाला है। तो बस डालने के बाद जो है अच्छे से एक बार इस तरीके से ही मैश कर कर के इसको मिक्स करेंगे ताकि जितने भी सामान हैं कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे देखिए हाथों से थोड़ा मिक्स नहीं हुआ है क्योंकि kabab में जो है स्मूथी सा दिखना चाहिए। तो मैंने थोड़ा सा एक दो बार मिक्सी ग्राइंडर में चला चला के इस तरीके से जो है इसको स्मूथी सा बना दिया है, यानी कि कीमे को अच्छे से इस तरीके से ही कर लेना है ताकि ये एक रंग दिखे और फिर जो है जब kabab बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा सा इसका शेप आएगा। तो इसी तरीके से एक बार और अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि जितनी भी सामान है कीमे में अच्छे से मिक्स हो जाए। तो यहाँ पे इस तरीके से हो चुका है। अब इसको थोड़ी देर के लिए रेस्ट देंगे, यानी कि 20 मिनट के लिए रेस्ट देना है जब तक यहाँ पे सीख की तैयारी कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने वुडन skewers लिया है जो कि मैंने 5 का इस तरीके से इसका फ्लैट सीख बनाना है, तो मैंने 5 पीस लिया है। आप अगर जितना चौड़ाई रखना चाहते हैं उस हिसाब से इसकी क्वांटिटी 6 या 7 भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे देखिए इकट्ठा करने के बाद जो है इसके जो ऊपर के सेंटर होते हैं तो यहाँ पे मैंने टेप, जो सेलो टेप होती है, इस तरीके से चिपका देंगे ताकि ये एक रंग ज्वाइंट हो जाए। तो नीचे से भी इस तरीके से पहले चिपकाना है, तो पहले सबसे पहले ऊपर चिपका ले, उसके बाद नीचे चिपका ले, तो ये सपोर्ट मिल जाएगा इकट्ठा होने में। तो उसके बाद जो बीच के पोर्शन है तो यहाँ पे भी इस तरीके से सेलो टेप जो है आप चिपका दें। और यहाँ पे देखिए मैंने फॉयल पेपर लिया है, तो फॉयल पेपर जो मैंने लिया है ये 10 इंच लिया है। 10 इंच को मैंने डबल फोल्ड कर लिया है। उसके बाद बीच में इस स्क्वायर्स को रख देना है और फिर जो है ऊपर से 1 से 1.5 इंच की गैपिंग बनाते हुए इसको फोल्ड कर देना है, मतलब कि एक तरफ से कवर कर देंगे, ऊपर से भी और नीचे से भी। और उसके बाद जो है इसके जो बचे हुए एक एक्स्ट्रा है उसको इस तरीके से ही skewers को फोल्ड करते चले जाएंगे तो आपका जो सीख है फ्लैट वाली वो भी बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, इस तरीके से आप हाथों से थोड़ा दबाते जाएंगे और फिर जो है आपका सीख बनकर रेडी हो जाएगा। बहुत ही सिंपल है, आप इसी तरीके से ज़रूर ट्राई कीजिए और बहुत ही आसानी से बनकर रेडी हो जाएगा। तो बाकी के भी सीख इसी तरीके से बनाना है। यहाँ पे देखिए मैं फिर से आपको बता रही हूँ, बीच सेंटर में आपको सीख स्क्वायर्स को रख देना है और फिर जो है तो यहाँ पे जो ऊपर के जो होते हैं तो ऊपर से अच्छे से पहले फोल्ड कर ले, फिर नीचे के साइड से फोल्ड कर लीजिए, तो आपको सपोर्ट मिल जाएगा इसको बैलेंस बनाने में, इकट्ठा रखने में। उसके बाद जो साइड के बचे हुए हैं इस तरीके से ही आप फोल्ड करते चले जाएंगे। तो स्क्वायर्स के जितने भी साइज़ हैं तो उस हिसाब से आप फोल्ड करते जाएंगे, तो बस आपके जो रोल टाइप के बनते हैं तो इस तरीके से आपका बनकर रेडी हो जाएगा। बस हाथों से इस तरीके से ही आपको प्रेस कर देना है ताकि बहुत ही चिकना सा बन जाए। तो देखिए बहुत ही सिंपल सा आपका बनकर रेडी हो चुका है। बाकी के भी सीख जो है आप इसी तरीके से बना लें, तो है ना घर में टाइम बचाते हुए भी घर में बनकर रेडी हो जाएगा। तो जितने भी आपको बनाना हो इसी तरीके से आप बना लीजिए। तो यहाँ पे देखिए मैंने 5 बनाया है, बाकी कोई इसी तरीके से निकालते हुए दूसरा सीख भी बना देंगे। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले जो कीमा है 20 मिनट भी हो चुके हैं रेस्ट देते हुए। तो आप अच्छा होगा कि आप फ्रीज़ में रख देंगे कीमा को तो और भी अच्छा सेप आएगा। तो यहाँ पे देखिए अच्छे से इस तरीके से स्क्वायर्स में आप इसमें डाल दें।
सीख में और फिर जो है स्प्रेड कर देना, यानी कि इसमें रोल टाइप का जो होता है बीच में सेंटर में सीख रखना है और फिर जो है इसको अच्छे से ऊपर से नीचे तक का कवर कर देंगे। यहाँ पे ध्यान देंगे जो ऊपर के जो स्क्वायर्स है उसको एक से डेढ़ इंच की गैपिंग बनाते हुए आप इसको स्प्रेड करें ताकि जो आप रखेंगे इसको सेकने के लिए तो आपको सपोर्ट मिलेगा रखने के लिए भी। उसके बाद अंगूठे से इसका एक शेप दे देंगे, जो Turkish kebab होता है इसी तरीके का शेप देते हैं। तो उसके बाद जो है आप इसी तरीके से बाकी के भी सीख बना लीजिए, बहुत ही सिंपल है। तो kabab का जो पोर्शन है वो थोड़ा सा ज़्यादा हाथ में लेना है और अगर ज़्यादा हो जाए तो आप ऊपर से निकाल भी सकते हैं, इसको कम भी कर सकते हैं। उसके बाद इसको इसी तरीके से रोल बना दें बीच में सीख को रखते हुए, उसके बाद अंगूठे से इस तरीके से ही आप डिज़ाइन कर दें। बहुत ही सिंपल सा बन जाएगा और देखने में भी बहुत ही अच्छा लगता है। तो देख सकते हैं कितना सिंपल है, बस अंगूठे से दबाएंगे तो आपका डिज़ाइन भी बनकर रेडी हो जाएगा। तो देख सकते हैं कितना झटपट में बन गया ना kabab, आपका रेडी हो चुका है। अब इसको चलते हैं सेकेंगे। तो मैं इसको बनाऊंगी चारकोल यानी कि कोयले के आग में, और ठंड के टाइम है तो बहुत ही मज़ा आएगा। एक तो इसमें गर्माहट भी मिलेगी और साथ में मज़ा भी आएगा इसको खाने में भी। तो चलिए फिर यहाँ पे देखिए आग तेज़ था तो आग को पहले स्लो कर लेना है, यानी कि धीमा कर लेना है थोड़ा। बहुत तेज़ लहकते हुए आग में बिल्कुल भी नहीं डालेंगे वरना kabab जो है ऊपर से जल जाएगा और अंदर से कच्चे रह जाएंगे। तो धीमी धीमी आंच पे इस kabab को रख देना है और फिर जो है इसके साइड चेंज करते हुए इसको सेकना है। देख सकते हैं कितना परफेक्ट कलर लग रहा है ना, इसका कलर जो है थोड़ा और सेकेगा और बहुत ही मज़े का और बहुत ही इतना अच्छा इसका खुशबू आ रहा है। आप चाहे तो तवा पे भी आप इसको सेक सकते हैं, पर जो मज़ा इस कोयले के आग में है वो तवा पे नहीं है, कितना भी आप वो कर लें। तो बनाने का तो बना सकते हैं, लेकिन जो टेस्ट जो फ्लेवर आता है वो कोयले के आग में ही आता है, यानी कि चारकोल में ही आता है। तो मैंने अंगीठी लिया है, आपके पास अंगीठी नहीं हो तो आप ईंट को भी जोड़ के आप बीच में कोयले की आग जलाकर भी बना सकते हैं। तो देख सकते हैं हमारा kabab जो है वो कितना अच्छा कलर आ चुका है। तो लगभग जो है आठ से दस मिनट में आपके kabab बनकर रेडी हो चुके हैं। बहुत ही परफेक्ट तरीके से इतनी झटपट में बनकर रेडी हुआ है। तो आप एक बार ज़रूर ट्राई कीजिए, बस आपका कलर इतना परफेक्ट आ जाए उसके बाद आप इसको निकाल कर सर्व कीजिए सैलेड के साथ या फिर चटनी के साथ। तो बस इसको आप सर्व कीजिए। मेरी Recipe पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कीजिए, कमेंट में बताइएगा कि कैसी लगी है Turkish Adana Kebab की Recipe. ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ आप शेयर कर सकते हैं। फिर से मिलेगी नई Recipe के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।